Hello everyone, welcome to IndiaBuddy. आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल india buddy में। स्टूडेंट्स, मुझे पूरे इंडिया से मैसेजेस आ रहे थे, ईमेल आ रहे थे, इवन कुछ लोगों ने व्हाट्सएप भी किया था मुझे कि ये पूछने के लिए कि सर ट्वेल्थ एग्जाम का इंडिविजुअल स्टेट वाइज क्या होने वाला है। तो स्टूडेंट्स, मैं आपको पूरा अपडेट दे रहा हूं इस वीडियो में, स्टेट वाइज और यूटी वाइज में किस स्टेट ने क्या बोला और कैसे एग्जाम कंडक्ट करना है, सब कुछ मैं आपको बताने वाला हूं। पहले मैं एक स्टार्ट कर देता हूं महाराष्ट्र के स्टूडेंट्स के लिए, थोड़ा टेंथ वाले एंड ट्वेल्थ वाले। देखिए, टेंथ के स्टूडेंट्स के लिए भी पूछ रहे थे कि सर पेपर कैंसिल होगा कि नहीं होगा। आपको तो मालूम है कि जो नेक्स्ट हियरिंग रहेगी हाई कोर्ट की, ऑनरेबल हाई कोर्ट की जो नेक्स्ट हियरिंग रहेगी, जो कुलकर्णी सर ने जो पीआईएल डाला उसके लिए जो रहेगा, तो उसमें वो डिसीजन आएगा, तो आपको थोड़ा सा वेट करना होगा स्टूडेंट्स। वो लगभग जैसे आपका सीबीएसई का डिसीजन आएगा उसी समय लगभग आपका टेंथ का भी आएगा, एंड महाराष्ट्र के ट्वेल्थ के स्टूडेंट्स के ऊपर भी जो पीआईएल का असर होगा वो डेफिनेटली तो होने वाला है। तो चलिए स्टूडेंट्स, अब हम डिस्कस करते हैं। देखिए, मैं आपको बताता हूं कि पहले सिनेरियो क्या है। आपको मालूम होगा एचआरडी मिनिस्टर जो हमारे union education minister Ramesh sir, उन्होंने बोला था सभी स्टेट्स को कि आप सीबीएसई के ऊपर अपना डिसीजन दीजिए। देखिए, अगर स्टेट सीबीएसई के बोलेगा कि पेपर कंडक्ट करवाना है तो डेफिनेटली वो स्टेट जो है वो अपने लोकल बोर्ड के लिए भी, मतलब जैसे महाराष्ट्र में एचएससी होता है, गुजरात में भी उनका एक ट्वेल्थ का बोर्ड होगा, तो उनके लिए भी वो एग्जाम करवाएगा, ठीक है। तो अब हम देखते हैं कि उनका डिमांड क्या है, हर एक स्टेट ने क्या बोला है। तो पहले हम सीधा एकदम इजी एंड एकदम अच्छे तरीके से यहाँ पे अगर आप देखोगे, ये जो द इंडियन एक्सप्रेस ने अभी कुछ ही घंटे पहले इसको भेजा है, करीबन दस बजे के आसपास, ओके। इन्होंने पूरा ये जो था इसको मैं पूरा समराइज कर देता हूं। इन्होंने बोला महाराष्ट्र, दिल्ली, गोवा एंड अंडमान निकोबार, ठीक है, ये अपोज कर रहे कि क्लास ट्वेल्थ की बोर्ड एग्जाम जो है सीबीएसई की वो नहीं होनी चाहिए, ठीक है। अगर ये इस चीज को अपोज कर रहे हैं तो डेफिनेटली इनके जो लोकल बोर्ड्स होंगे, दिल्ली में नहीं होता लेकिन बाकी जगह पे जो लोकल बोर्ड्स होंगे वहां पे भी आपके जो पेपर होगा वो भी लगभग इनका ऑपोजिशन ही रहेगा, वहां पे वो कैंसिलेशन। लेकिन अभी न्यूज में अगर आप देखोगे दिल्ली का नाम सबसे ज्यादा आ रहा है कि वो बहुत ज्यादा अपोज कर रहा है, महाराष्ट्र का उतना नाम नहीं आ रहा है, क्योंकि महाराष्ट्र ने ट्वीट किया है ये बोल के कि जो एजुकेशन मिनिस्टर है उन्होंने ट्वीट किया है कि हम नो एग्जामिनेशन रूट करेंगे, लेकिन कोई ऑफिशियली जीआर नहीं डाला है, इसीलिए वहां पे एक थोड़ा सा ये हो रहा है कि महाराष्ट्र का डिसीजन क्या होगा। लेकिन अगर ओवरऑल देखा जाए तो महाराष्ट्र, दिल्ली, गोवा एंड अंडमान निकोबार ने बोला है कि भाई सीबीएसई के ट्वेल्थ के एग्जाम नहीं होने चाहिए। तो यहाँ पे एक अच्छी खबर ये भी रहेगी कि इनके जो लोकल बोर्ड्स होंगे वहां पे भी एग्जाम नहीं होंगे अगर लोकल बोर्ड एग्जिस्ट होते हैं तो।
अब 29 स्टेट्स ऐसे हैं कि जिन्होंने बोल दिया है कि भाई सेंटर आप डिसाइड करो सीबीएसई के लिए, मतलब वो सेंटर को कॉपी करने वाले हैं। अब इसमें से कौन से बोर्ड है, इसमें से देखिए मैं अभी third and fourth and fifth point पढ़ूंगा, तो उसमें से जो स्टेट्स नहीं है वो बेसिकली सेंटर के ऊपर छोड़ दिए। जैसे गुजरात ने अपना ट्वेल्थ का पेपर के लिए अनाउंस किया है, ठीक है, लेकिन फिर भी उसने सीबीएसई का डिसीजन सेंटर के ऊपर छोड़ा। तो मतलब अगर सीबीएसई का फेवर में आता है, स्टूडेंट्स के फेवर में आता है कैंसलेशन का, तो गुजरात भी अपना डिसीजन बदल सकता है, ठीक है। सिमिलरली कर्नाटक के केस में भी ऐसा है। तो ये सारी चीजें जो 29 स्टेट्स है, अगर मैं आपके स्टेट्स का नाम नहीं ले रहा तो आप समझ लीजिए कि आपका वो 29 स्टेट्स एंड यूटी में आ रहा है। नेक्स्ट हम बात करेंगे राजस्थान, त्रिपुरा एंड तेलंगाना ने बोला है कि जो एग्जिस्टिंग फॉर्मेट, मतलब जो दो ऑप्शन दिए थे ना, एक बोला था कि एमसीक्यू टाइप होना चाहिए या एक बोला था कि कुछ मेजर एग्जाम्स होने चाहिए मेजर सब्जेक्ट्स के, उनको वो सपोर्ट कर रहा है, ठीक है, राजस्थान, त्रिपुरा एंड तेलंगाना। उसके बाद पंजाब, झारखंड, सिक्किम, दमन एंड दीव ने बोला है एग्जाम तभी होगा अगर वैक्सीनेशन होने के बाद, वैक्सीनेशन स्टूडेंट्स का, टीचर्स का एंड बाकी भी जो स्टाफ्स है उनके लिए। तो मतलब इन शॉर्ट ये भी जो देखा जा रहा है कि वैक्सीनेशन होने के लिए आपको उतनी वैक्सीन लगेगी। इंडिया में करीबन डेढ़ करोड़ के आसपास स्टूडेंट्स है सिर्फ ट्वेल्थ स्टैंडर्ड के। आप मान के चलिए कि 50-60 लाख टीचर्स लग जाएंगे उनके पेपर का। उसके बाद जो एग्जामिनर, जो पेपर प्रिंट होगा, जहां पर तो सब कुछ उसका पूरा मिला के अगर आप देखोगे, क्योंकि कहीं पे भी कहीं पे भी पेपर में टच हुआ तो वहां पे तो फिर फैलने के चांसेस बहुत हाई। तो मतलब पूरा मिला के आप देखोगे कम से कम दो करोड़ के आसपास लोग, दो से ढाई तीन करोड़ तक लोग रहेंगे जो इस एग्जामिनेशन से जुड़े रहेंगे। तो इन्होंने बोला उनका वैक्सीन, तो आपको लगता है कि इतना वैक्सीनेशन हम कर पाएंगे? ये वैक्सीनेशन तो करना है, प्लस हमको साथ ही साथ जो रेगुलर वैक्सीनेशन चल रहा है वो भी करना है। तो इट इज नॉट पॉसिबल. मतलब इन्होंने डायरेक्ट कैंसिलेशन के लिए नहीं बोला है, बट इन्होंने सरकार को एक ऐसे कंडीशन में फंसा रहे हैं कि जो कंडीशन जल्दी अचीवेबल ना हो। लेकिन इसमें प्रॉब्लम क्या है कि अगर सरकार इनको हाँ बोल देती है तो पेपर बहुत लंबे समय के लिए पोस्टपोन्ड हो सकता है। उड़ीसा ने अभी तक कोई फीडबैक नहीं दिया है। सो, अगर जो स्टूडेंट्स उड़ीसा के नहीं है, पंजाब, झारखंड, सिक्किम, दमन एंड दीव के नहीं है, राजस्थान के नहीं है, त्रिपुरा के नहीं है, तेलंगाना के नहीं है, महाराष्ट्र, दिल्ली, गोवा, अंडमान निकोबार के नहीं है, तो उनका स्टेट ने, मतलब वो इस 29 स्टेट और यूटी में आते हैं कि जिन्होंने बोल दिया है कि भाई सेंटर डिसाइड करेगा कि क्या करना है। सो आई होप स्टूडेंट्स, क्योंकि मेरे को बहुत लोग पूछते थे सर देखिए जो सेंटर सीबीएसई का इंपैक्ट डायरेक्टली या इनडायरेक्टली स्टेट पे होने वाला है, तो सीबीएसई का डिसीजन बहुत मायने रखता है। कई स्टेट्स बोलते हैं कि हम पेपर कंडक्ट करेंगे, यूपी भी बोल रहे हैं हम कंडक्ट करेंगे, लेकिन आपको थोड़ा वेट करना है। जैसे सीबीएसई का डिसीजन आता है और वो स्टूडेंट के फेवर में आया तो यहां पे चांसेस है कि बाकी सभी स्टेट्स भी इसके अगेंस्ट करेंगे। लेकिन अब एक इंपॉर्टेंट चीज ये है कि मैं चाहता हूं, जैसे आप देख रहे हैं कि पंजाब, दिल्ली, गोवा, अंडमान निकोबार या महाराष्ट्र, झारखंड, सिक्किम, दमन एंड दीव, अगर ये इनको इस चीज का विरोध है तो आई थिंक कि इन सभी को एक होना चाहिए और फिर इसको गवर्नमेंट को थोड़ा स्ट्रांगली बोलना चाहिए कि नहीं देखिए ये, ये प्रॉब्लम है, स्टूडेंट्स की लाइफ के साथ खतरा हो सकता है। बट यहाँ पे हो क्या रहा है, सब इंडिविजुअल फाइट कर रहे हैं। मतलब उनका एम क्या है कि उनको पेपर कैंसिल करवाना है कि नहीं करवाना, उसमें उनका इंटरेस्ट ज़्यादा कम है, लेकिन पॉलिटिक्स में थोड़ा ज़्यादा है। तो अगर आप चाहते हो बच्चों का सच्ची में भला हो तो आप एक दूसरे से बात कीजिए। आपके जितने भी स्टेट्स है, चीफ मिनिस्टर जाके आप मिलिए एचआरडी मिनिस्टर से, उनको बोलिए कि सर ऐसा ऐसा प्रॉब्लम है हमारा, ऐसा हम आठ नौ जो भी स्टेट्स है हम चाहते हैं कि ये पेपर कैंसिल होना चाहिए। लेकिन नहीं, यहाँ पे सब सिर्फ ट्वीट कर दिया जा रहा है, थोड़ा मीडिया में आके बोल दिया जा रहा है और बात को खत्म कर दिया जा रहा है। नहीं, अगर आप रियली स्टूडेंट्स के पॉइंट ऑफ व्यू से हैं तो करिए, क्योंकि इंपॉर्टेंट चीज ये है कि आप डिसीजन ऑनलाइन मीटिंग ले रहे हो, एसी कमरे में बैठ के आप लोग डिसीजन ले रहे हो, और डिसीजन क्या ले रहे हो मालूम है कि ऑफलाइन एग्जाम होना चाहिए। मतलब आप मीटिंग के लिए भी बाहर नहीं निकल रहे हो और दूसरे को बोल रहे हो कि आप बाहर आके पेपर लिखो। अगर ऐसी बात है, आप चाहते हैं कि स्टूडेंट्स बाहर आके पेपर लिखे, तो जितने भी लोकल लीडर्स है या जो भी इन चीज को सपोर्ट कर रहे हैं वो पहले जाके खुद घूमे स्कूल्स में, सारे सिनेरियोज देखे, सारे सेटअप्स करे और उसके बाद स्टूडेंट्स को पेपर। मतलब आप ऑफिस में बैठ के बोलोगे कि नहीं नहीं अब सब चीज हो जानी चाहिए, आप लोग जाओ कोई खतरा नहीं, पहले आप जाइए, आप खुद देखिए कितना खतरा है, आप पहले जितने भी स्कूल है सब में घूमिए उसके बाद, क्योंकि अगर आप ये रिस्क लेने को तैयार नहीं है तो आप बच्चे पे कैसे सोचें कि बच्चे इस रिस्क को लेंगे, ठीक है। तो ये एक चीज स्टूडेंट याद रखिए, हम ये भी अपना डिमांड रखेंगे कि ठीक है अगर आपको पेपर कंडक्ट करवाना है ना तो जो भी एजुकेशन मिनिस्टर है वो पहले सारे स्कूल्स में जाके चेक करेगा कि फैसिलिटीज प्रॉपर है कि नहीं। अगर एजुकेशन मिनिस्टर बोलेगा नहीं कोरोना है हम बाहर नहीं निकल सकते, तो हमारे बच्चे लोग का भी पॉइंट ये है कि कोरोना हम भी बाहर नहीं निकल सकते। अब हम ये चीज को भी डिमांड रखेंगे। अगर आप सीबीएसई वाले सोचते हो कि हम पेपर कंडक्ट करवाएंगे देखते क्या कर सकते हैं, तो हम भी ये पॉइंट रखेंगे कि आप भी चेक करो, अगर आप निकलने को तैयार नहीं तो हम भी नहीं निकलेंगे। और यही सेम चीज कोर्ट में भी रहेगा कि इफ एजुकेशन मिनिस्टर या उसके स्टाफ चेक नहीं कर सक रहे हैं तो फिर बच्चे कैसे उस पर बिलीव करें। अगर उनको खुद पे भरोसा नहीं कि जहां पे मैं अरेंजमेंट करूंगा वो प्रॉपरली सैनिटाइज नहीं रहेगा तो मुझे कोरोना हो सकता है, तो फिर हम बच्चे को कैसे भेजें। ये सभी पॉइंट को हम रेस करने वाले स्टूडेंट्स, प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एंड यूनाइटेड रहिए, टेंशन लेने की बात नहीं, IndiaBuddy आपके साथ है, था और हमेशा रहेगा। मैं पूरी तरीके से अपनी पूरा हंड्रेड परसेंट दूंगा, रिजल्ट आपका जो पेपर है रिजल्ट सब स्टूडेंट्स के फेवर में ही लाऊंगा। So thank you very much for watching IndiaBuddy. जय हिंद।